नमस्कार दोस्तों, आप सभी का Analog Electronics लेक्चर सीरीज़ में बहुत स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में हम हाफ वेव रेक्टिफायर्स का RMS output current find out करना चाहते हैं और इसी के साथ जो हमारा आउटपुट करंट है उसमें RMS value of AC component भी फाइंड आउट करना चाहते हैं। तो दोस्तों, यहाँ पे मैंने हाफ वेव रेक्टिफायर्स का ये सर्किट बनाया है। ये जो वाइंडिंग है ये सेकेंडरी वाइंडिंग ऑफ ट्रांसफार्मर है, जिस पे P in input power available होता है और वी इन इसका इनपुट वोल्टेज अवेलेबल होता है। दोस्तों, ये डायोड और रेजिस्टेंस यहाँ सीरीज में कनेक्टेड हैं और ये जो I करंट है ये आपका instantaneous current in this circuit represent करता है। तो दोस्तों, जो आपका RMS करंट होता है वो होता है Root Mean Square करंट और इस करंट को हम इफेक्टिव करंट भी कहते हैं। और इसी करंट की हेल्प से हम किसी भी सर्किट्स की इनपुट पावर को कंसिडर इन इनपुट पावर को हम कैलकुलेट कर सकते हैं। तो दोस्तों, जो RMS करंट है उसका फार्मूला होता है under the root one divide by two pi integration of zero to two pi I square d theta. जो आई है आपका वो इंस्टेंटेनियस करंट है और आई की वैल्यू है आपकी I am sine of theta, जो कि हम प्रीवियस वीडियो में फाइंड आउट कर चुके हैं। अब दोस्तों, जब आई ऑफ स्क्वायर में ये वैल्यू पुट करते हैं तो इक्वेशन बनेगी I M square sine square theta into d theta. तो दोस्तों, I am square आपका कांस्टेंट है, इसको आप इंटीग्रेशन से बाहर रख सकते हैं। तो नेक्स्ट इक्वेशन बनेगी आपकी I M square divide by two pi integration of zero to two pi. अब जो साइन स्क्वायर ऑफ थीटा बचा उसको दोस्तों हम one minus cos two theta divide by two से रिप्लेस कर सकते हैं। अब इस वैल्यू को मैं यहाँ लिख लेता हूँ, one minus two theta, one minus cos two theta divide by two with respect to d theta. तो दोस्तों, अब ये जो टू है ये भी आपका कांस्टेंट है, इसको भी आप इंटीग्रेशन से बाहर रख सकते हो। तो वन बाई टू यहाँ से कॉमन लिया तो ये टू पाई से टू मल्टीप्लाई होगा तो यहाँ फोर पाई बनेगा। फिर दोस्तों यहाँ इंटीग्रेशंस अब बचा one minus cos two theta का जीरो टू टू पाई। लेकिन दोस्तों हाफ वेव रेक्टिफायर में जो हमारा कंडक्शन होता है वो सिर्फ जीरो टू पाई ही रहता है, क्योंकि जीरो टू पाई के केस में जो आपका इंस्टेंटेनियस करंट है मान लीजिए वो ये है, लेकिन दोस्तों पाई से टू पाई के बीच में आपका आउटपुट करंट कुछ नहीं होता है, क्योंकि आपका जो डायोड है वो रिवर्स बायस हो जाता है, जिसकी वजह से सर्किट हमारा ओपन सर्किट की तरह बिहेव करता है। इसीलिए मैंने यहाँ इंटीग्रेशन में जीरो टू टू पाई की बजाय जीरो टू पाई मेंशन किया है। अब यहाँ टू ऑलरेडी यहाँ बाहर आ चुका है, तो one with respect to d theta इसका इंटीग्रेशन दोस्तों पाई बना।
फिर कोस टू थीटा का जीरो टू पाई इंटीग्रेशन क्या बनेगा, कोस टू थीटा को लिख सकते हैं sine two theta divide by two. Pi से जीरो का इंटीग्रेशन लेंगे तो दोस्तों ओवरऑल ये वैल्यू आपकी जीरो बनेगी, net value pi minus zero आपका पाई बचेगा। अब इस कांस्टेंट के साथ इसको मल्टीप्लाई करेंगे, I M square divide by four pi into pi. ये दोस्तों जब इसका अंडर रूट हम सोल्व करेंगे तो वो बनेगा I R M S square is equal to I M by two. तो दोस्तों जो आपका half wave rectifier है उसका root mean square current I M divide by two है। I am क्या है दोस्तों, ये वो मैक्सिमम करंट है जो इस सर्किट से फ्लो करता है, यानी वी इन की वैल्यू जब मैक्सिमम यहाँ अवेलेबल होगी उस टाइम पे जो करंट फ्लो करेगा वो आपका आई मैक्सिमम करंट होगा। So this is all about R M S output current. अब दोस्तों बात करते हैं R M S value of A C component. दोस्तों आपको पता है कि जो आपका half wave rectifier का आउटपुट है वो आउटपुट आपका पल्सेटिंग नेचर का होता है, यानी यूनिपोलर भी होगा लेकिन उसी यूनिपोलर में आपके आउटपुट में वेरिएशंस भी होंगी। तो जो यूनिपोलर है वो रिप्रेजेंट करता है डीसी कंपोनेंट को, लेकिन उसमें जो वेरिएशंस रहती हैं आउटपुट में वो रिप्रेजेंट करता है आपका AC component. यानी जो आउटपुट करंट होगा आपका उसमें कुछ डीसी कंपोनेंट होगा और कुछ AC component भी अवेलेबल होगा। तो दोस्तों यहाँ पे ये आपका कोई आउटपुट करंट है instantaneous, that is sum of I D C plus I of dash. अब ये जो आई ऑफ डैश है ये है आपका करंट ऑफ AC components. तो दोस्तों यहाँ से आई ऑफ डैश निकालेंगे तो हमें मिलेगा आई माइनस आई डी सी। अब हमें I dash का root mean square value find out करना है, यही है हमारा root mean square value of AC component. AC component आपका I dash है। तो दोस्तों जो I dash का अगर आप root mean square value find out करोगे तो यहाँ अगर आपने इंस्टेंटेनियस करंट का जो root mean square value find out किया तो इस फार्मूले को अप्लाई किया। यहाँ पे दोस्तों सेम फार्मूला अप्लाई होगा, आई की बजाय अब यहाँ हम I dash लिखेंगे, I dash square d theta integration zero to two pi one by two pi under the root. अब दोस्तों जो I dash है वो इस इक्वेशन से हम यूज कर सकते हैं, that is I minus I D C. तो ये I dash यहाँ पे मैंने पुट किया तो I minus I D C square value put होगी। यहाँ पे दोस्तों अब फार्मूला यूज करेंगे A minus B whole square, that is A square, it means I square plus I D C square minus two A B यानी two I into I D C with respect to d theta. तो अब दोस्तों हम क्या करेंगे, ये आपका I dash R M S है, अगर मैं इसका कंप्लीट स्क्वायर लूँ तो स्क्वायर रूट मेरा हट जाएगा, तो I dash R M S square आपकी वैल्यू बनेगी one by two pi integration of I square d theta first factor plus second factor होगा आपका I D C square divide by two pi integration of zero to two pi d theta, यानी I square d theta second factor में था, I D C square already एक कांस्टेंट वैल्यू होता है, तो यहाँ इंटीग्रेशन से मैंने इसको बाहर कर लिया, तो with respect to d theta ही इंटीग्रेशन होगा, minus two into I D C आप बाहर रख सकते हो, one by two pi integration of zero to two pi I d theta. दोस्तों <clears throat> one by two pi integration zero to two pi I d theta ये आपका आई डी सी करंट का रिप्रेजेंटेशन है, यानी इसको मैं हटा लूँ one by two pi integration zero to two pi I d theta, ये जो कंप्लीट टर्म है ये आपकी आई डी सी को रिप्लेस करती है। तो यहाँ पे two I D C into I D C मैं लिख सकता हूँ। अब जो ये टर्म है आपकी I D C square by two pi integration zero to two pi d theta, तो यहाँ का इंटीग्रेशन बनेगा टू पाई, टू पाई से टू पाई कैंसिल होगा तो टर्म बचेगी सिर्फ आई डी सी स्क्वायर। अब जो ये फर्स्ट फैक्टर है दोस्तों ये आपका बिल्कुल सेम फैक्टर है, यानी I R M S square से रिप्रेजेंट किया जाएगा। अब दोस्तों जो I dash R M S square है वो बना आपका I R M S square plus I D C square minus two I D C into I D C. Overall आपका बनेगा I R M S square minus I D C square. जब इसका हम स्क्वायर रूट लेंगे तो I dash R M S value बनेगी I R M S square minus I D C square under the root. तो दोस्तों ये होगा आपका R M S value of A C component. अगर दोस्तों आपका रेक्टिफायर बहुत अच्छा है तो आपका I dash R M S value बहुत कम होना चाहिए, क्योंकि कोई भी रेक्टिफायर का जो आउटपुट है अगर वो आउटपुट में AC component बहुत कम होंगे तो इसका मतलब नेट डोमिनेटिंग कंपोनेंट आपका डीसी ही होगा, और हमारा इंटेंशन ही ये होता है कि मैक्सिमम आउटपुट हमारा डीसी अवेलेबल हो। तो एक आइडियल रेक्टिफायर्स के लिए जो RMS value of AC component है वो बहुत कम होना चाहिए। So this is all about RMS output current and RMS value of AC components. Thank you so much for watching this video.